कंप्लीट बिजनेस मॉडल 10 स्टेप्स में, जिससे कोई भी आसानी से अपना Tea business शुरू कर सकता है और कमा सकता है हर महीने डेढ़ लाख रुपए तक। साथ ही में आप जानेंगे कमाई बढ़ाने के लिए कुछ बिजनेस टिप्स और Tea business के लिए नाम कैसे ढूंढा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। हाय हेलो नमस्कार, मेरा नाम है सुमित, मैं एक फ्रेंचाइज कंसल्टेंट और ऑथर हूं and I welcome you to SG Franchise Advice. Bharat के बारे में एक मशहूर कहावत है कि कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर वाणी। मगर इस बदलाव के बीच जो चीज नहीं बदलती और अटल है वो है हम भारतीयों का चाय के लिए प्रेम, और इसलिए chai business एक बहुत सेफ बिजनेस आइडिया है। तो पेपर पेन लेकर के तैयार हो जाइए नोट करने के लिए स्टेप बाय स्टेप कोई Tea business आइडिया कैसे शुरू किया जा सकता है या कम लागत में चाय की दुकान कैसे सक्सेस करें। शुरुआत करते हैं स्टेप वन से, जो है कि tea stall, tea cafe या चाय की दुकान में क्या बेचना चाहिए। इस स्टेप पर जरा अच्छे से ध्यान दीजिएगा क्योंकि हम लॉजिकली समझेंगे कि मेन्यू कैसे डिसाइड करना चाहिए। अब क्योंकि ये chai ka business है तो ऑफकोर्स सबसे पहले हम चाय के बारे में ही बात करेंगे क्योंकि वो हमारे बिजनेस का सेंटर है और बाकी आइटम्स के बारे में हम आगे बात करेंगे। तो चलिए डिसाइड करते हैं कि कितनी वैरायटीज की चाय हमारे बिजनेस में होनी चाहिए। चाय की वैरायटीज को हम दो भाग में बांट सकते हैं। पहली है मेन टी वैरायटीज। ये मेन इसलिए है क्योंकि इनकी मैक्सिमम सेल होती है और इन्हीं की वजह से कस्टमर दुकान चढ़ता है। इसका एग्जाम्पल है नॉर्मल रेगुलर चाय जो सबसे ज्यादा पी जाती है, उसके बाद आती है अदरक चाय और मसाला चाय। ये तीन वैरायटीज किसी भी chai business के मेन प्रोडक्ट्स होते हैं और अगर आपके एरिया में किसी और प्रकार की चाय चलती है तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं। अब आते हैं दूसरी वैरायटी की चाय पर और उनको हम एडिशनल टी वैरायटीज कह सकते हैं। ये वो चाय होती हैं जो मेन वैरायटीज के मुकाबले कम बिकती हैं मगर इनके भी रेगुलर कस्टमर होते हैं। और इन वैरायटीज के एग्जाम्पल हैं ब्लैक टी विद लेमन, इलायची चाय, तुलसी चाय, गुड़ की चाय। गुड़ की चाय वो होती है जिसमें चाय की जगह गुड़ यूज होता है। इसके अलावा तंदूरी चाय और अमृतुल्य जैसी चाय। तो मेन टी वैरायटीज के साथ इन एडिशनल टी वैरायटीज का कॉम्बिनेशन बना करके मेन्यू सेट किया जाता है। और आपकी फेवरेट चाय कौन सी, कमेंट करके नीचे जरूर बताइएगा। अगर आप छोटे सेटअप में चाय की दुकान या स्टॉल खोल रहे हैं तो पांच से सात वैरायटी की चाय काफी होगी। इसलिए मेन्यू फाइनलाइज करने से पहले अपने एरिया में रिसर्च कर लें किस टाइप की चाय ज्यादा चलती है। और अगर कोई tea cafe खोलना चाहता है तो उसको हॉट टी के अलावा और भी बहुत कुछ रखना होगा, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ मैं आपको एक बिजनेस टिप देता हूँ। जब आप रिसर्च करेंगे तब आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपके एरिया में किस टाइप की चाय ज्यादा चलती है और कौन सी नहीं मिलती है। तो कम से कम एक ऐसे टाइप की चाय जरूर रखें जो आपके एरिया में बिल्कुल नहीं मिलती। इस टिप के पीछे का आप लॉजिक गेस कर सकते हैं। देखिए, इसके पीछे दो कारण है। पहला, जो चाय सिर्फ आपके पास मिलेगी वो चाय पीने के लिए कस्टमर को आपके ही पास आना पड़ेगा, इससे कस्टमर लॉयल्टी बढ़ती है। और दूसरा कारण है कि आप उस चाय पर थोड़ा अच्छा मार्जिन रख सकते हैं क्योंकि इस वैरायटी का कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, तो इससे आपका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ता है। तो चलिए अब बढ़ते हैं स्टेप टू पर, जहां हम डिसाइड करेंगे कि किस तरीके की चाय बनानी और सर्व करनी चाहिए। मगर उससे पहले इस वीडियो को एक लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक नहीं किया है तो। तो चलिए आते हैं दूसरे स्टेप पर, और ये स्टेप आपका रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटीज को टेस्ट करेगा। चलिए जानते हैं कैसे। चाय बनाने का पहला और बहुत ही कॉमन तरीका है कि दूध में सब कुछ डाल के उबाल दें। दूसरे तरीके में दूध और चाय को अलग अलग उबालते हैं और फिर कप या ग्लास में मिक्स कर दिया जाता है। तीसरे तरीके में चाय का काढ़ा मतलब सिर्फ चाय को पानी में उबालकर हॉट टी डिस्पेंसर में रख दिया जाता है और जब कोई कस्टमर आता है तो फिर दूध को उबालकर उसमें चाय डालकर कस्टमर को सर्व कर दी जाती है। और चौथा तरीका है कि चाय को बनाकर एक हॉट टी डिस्पेंसर में रख दिया जाता है और जब कस्टमर आता है तो तब उसमें से निकाल के चाय सर्व कर दी जाती है। यूजुअली हॉट टी डिस्पेंसर्स वहां यूज होते हैं जहां या तो बहुत ज्यादा कस्टमर्स की आवाजाही रहती है या जहां गैस या इंडक्शन स्टोव यूज करने की परमिशन नहीं होती, जैसे कि ऑफिसेज। तो आपको यह देखना है कि आप कौन सी जगह बिजनेस करेंगे और आपके कंपटीशन कैसे चाय बनाकर सर्व करता है। और अगर आप थोड़ा रिस्क टेकर हैं तो आप अपने कंपटीशन से अलग भी कर सकते हैं। अगर कंपटीशन पहले तरीके से मतलब सब कुछ मिक्स करके जो चाय बनती है उस तरीके से चाय बनाता है तो आप दूसरे तरीके से जहां पे दूध और चाय को अलग अलग बनाया जाता है और फिर मिक्स किया जाता है उस तरह से बनाकर सर्व कर सकते हैं। इस तरह आप कस्टमर को कंपटीशन से कुछ अलग ऑफर कर पाएंगे। अब आते हैं स्टेप तीन पर और जानते हैं चाय शॉप स्टार्टअप से पहले चाय पर मार्केट रिसर्च। हमारे इस चाय के बिजनेस में मार्केट रिसर्च बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि इसी वजह से हम तीन क्रिटिकल डिसीजंस ले पाएंगे। तो चलिए एक एक करके इनको समझते हैं। तो सबसे पहले हम रिसर्च करेंगे चाय पत्ती पर। ये तो हम सब जानते हैं कि चाय बनाने में सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है चाय पत्ती। तो जो चाय पत्ती प्रमुखता से इस्तेमाल होती है वो सीटीसी चाय होती है और इसके बहुत सारे ग्रेड्स होते हैं, मगर प्रमुखता से चार ग्रेड इस्तेमाल में आते हैं। सबसे नीचे का ग्रेड होता है डस्ट, उसके ऊपर होता है पीडी मतलब पीको डस्ट, उसके ऊपर होता है ओएफ मतलब ऑरेंज फैनिंग, और उसके भी ऊपर होता है बीपी मतलब ब्रोकन पीको। और ज्यादातर यही टी ग्रेड्स chai stall और कैफेज में यूज होते हैं, स्पेशली जो आसाम से आती है। इन चार प्रकार की पत्तियों को हम ब्रॉडली दो कैटेगरीज में बांट सकते हैं। पहली है डस्ट और दूसरी है दानेदार, और ये दोनों ब्रांडेड और अनब्रांडेड कैटेगरी में मिलती हैं। अगर आप अनब्रांडेड चाय पत्ती लेना चाहते हैं तो आप लोकल मार्केट से और ऑनलाइन ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं। इसके अलावा आप मार्केट रिसर्च से ये भी पता कर सकते हैं कौन सी चाय पत्ती आपके एरिया में चलती है, और, और यही है हमारी पहली मार्केट रिसर्च। अब आपका काम थोड़ा आसान करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने कुछ चाय के वेरिएंट्स के लिंक शेयर किए हैं, आप उनको चेक कर सकते हैं और अगर वो लोकल मार्केट में अवेलेबल हैं तो आप दोनों का प्राइस कंपेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आजकल प्रीमिक्स चाय भी चलन में आ रही है, जो मैं पर्सनली तो रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूंगा, स्पेशली वहां जब कस्टमर के सामने ही चाय बनती हो। हाँ, अगर आप tea cafe चला रहे हैं तो प्रीमिक्स यूज कर सकते हैं और कुछ टी प्रीमिक्सेस के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहा हूं। यहाँ मेरी बिजनेस टिप यह है कि अगर आपके लिए पॉसिबल हो तो डस्ट और दानेदार दोनों को मिक्स करके अपना यूनिक फ्लेवर बनाइए। अब क्योंकि ज्यादातर चाय वाले कोई एक पर्टिकुलर ब्रांड या एक टाइप की ही चाय यूज करते हैं, तो जो कस्टमर आपकी चाय पिएगा उसको एकदम अलग एक्सपीरियंस मिलेगा। इससे आपको लाभ ये होगा कि आपकी जैसी चाय कहीं और नहीं होगी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट रिसर्च की तरफ। चाय बनाना या चाय पत्ती जितना ही इंपॉर्टेंट दूध भी है। दूध प्रोक्योर करने के दो ऑप्शन होते हैं, एक है तबेला और दूसरा है पैकेट वाला पैस्चराइज्ड मिल्क। क्योंकि चाय बनाने में दूध बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, इसलिए इसकी क्वालिटी कंसिस्टेंट होना बहुत जरूरी है। फॉर this requirement only मेरे हिसाब से पैकेट वाला दूध यूज करना बेटर होगा। और अगर आपको लगता है कि आपके तबेले से एक कंसिस्टेंट दूध की क्वालिटी मिल सकती है तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। तो ये जो पैकेट वाला दूध होता है इसमें बहुत ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि full cream, tone milk, double tone milk, skim milk और गाय का दूध। और इनके प्राइसेस भी अलग अलग होते हैं जो फैट कंटेंट पर डिपेंड करता है। आसान शब्दों में जिस दूध में जितनी ज्यादा मलाई जमेगी उसकी कीमत उतनी ज्यादा होगी। आप कौन सा दूध यूज करेंगे वो इस पर डिपेंड करेगा कि आप किस प्राइस की चाय दे रहे हैं और कौन सी चाय दे रहे हैं। जैसे कि अगर आपके पास स्पेशल चाय है जिसकी कीमत बाकी चायों से अधिक है तो आप फुल क्रीम दूध यूज कर सकते हैं और बाकी चायों के लिए डबल टोन स्किम मिल्क या गाय का दूध यूज कर सकते हैं। और ये डिसाइड करने के लिए कौन सा दूध यूज करना है आप मार्केट में रिसर्च करके पता कर सकते हैं। और आपके एरिया के ज्यादातर चाय वाले कौन सा दूध यूज करते हैं वो आपको कोई दूध सप्लायर भी बता देगा, तो ये इन्फॉर्मेशन आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। यहाँ बिजनेस टिप ये है कि ऐसा बिल्कुल मत करें कि चाय बनाने के लिए फुल क्रीम मिल्क यूज करें और उसमें फिर पानी मिलाएं। कस्टमर इसको अच्छे तरीके से नहीं लेगा, इसलिए बेटर होगा कि वो दूध यूज करें जिसमें पानी मिलाने की जरूरत बिल्कुल ना पड़े। अब आते हैं तीसरी रिसर्च पर, वो है कि कितनी क्वांटिटी में चाय सर्व करनी है और किस प्राइस पर देनी है। वैसे प्राइसिंग हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे, मगर ये उससे पहले का छोटा सा होमवर्क है, क्योंकि अलग अलग मार्केट में डिफरेंट क्वांटिटी की चाय दी जाती है और ये डिफरेंस बहुत ज्यादा है। जैसे कि कहीं 50 एमएल ही दी जाती है और कहीं पे 150 एमएल तक दी जाती है, इसलिए एक स्टैंडर्ड क्वांटिटी बता पाना पॉसिबल नहीं है, बट मैक्सिमम जगह 80 से 120 एमएल तक की चाय सर्व की जाती है। इसलिए आपको अपने मार्केट में चाय की क्वांटिटी को लेकर रिसर्च करें। तो जब आपकी रिसर्च पूरी हो जाएगी उसके बाद आपको चाय पत्ती और दूध का परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लगाकर परफेक्ट चाय बनाने की प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस करते समय हर बार आप जितनी भी क्वांटिटी यूज करते हैं उसको मेजर जरूर करें, जिससे जब परफेक्ट चाय बने तो आपको पता हो क्या आइटम कितनी क्वांटिटी में यूज हुआ है। इसको मेजर करने के लिए आप मेजरिंग कप और फूड वेइंग स्केल का भी यूज कर सकते हैं, और अगर वो जुगाड़ नहीं हो पा रहा है तो आप साधारण कप और चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर इस्तेमाल करें और नोट करें। अगर आप अपना tea cafe business शुरू करना चाहते हैं तो आप हमसे कंसल्टिंग भी करवा सकते हैं। उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गूगल फॉर्म को भर के आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आते हैं हमारे स्टेप नंबर चार पर। हमने ये तो डिसाइड कर लिया है कि कितनी वैरायटीज की चाय रखनी है और वो कैसे बनानी है, मगर मेन्यू के बाकी आइटम्स फाइनलाइज करने से पहले ये डिसाइड करना पड़ेगा कि हमें किस टाइप का Tea business शुरू करना है। फॉर एग्जाम्पल tea stall शुरू करना है या tea shop करनी है या चाय की दुकान खोलनी है या फिर tea cafe स्टार्ट करना है। तो इन सब में से क्या करना है वो डिसाइड हमें करना है और वो डिसाइड होगा इन्वेस्टमेंट बजट से। तो सबसे पहले हमें अपना बजट डिसाइड करना होगा, क्योंकि फिर उसके बेसिस पर ही आगे की चीजें डिसाइड होंगी। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं ये आप आगे समझ जाएंगे। सही इन्वेस्टमेंट बजट कितना होता है और कैसे कैलकुलेट करें ये जानने के लिए आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं। एक बार ये डिसाइड हो जाए कि किस टाइप का Tea business करना है, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि उस बिजनेस में क्या बेचना है। और ये है हमारा स्टेप फाइव, जहां हम मेनू के बाकी आइटम्स फाइनलाइज करेंगे और सबसे पहले डिसाइड करेंगे टी सब्सटीट्यूट। ऐसा हो सकता है कि हमारे Tea business पर कुछ ऐसे कस्टमर्स आए जो चाय पीते ही नहीं है या किसी दिन उनका चाय पीने का मूड ही ना हो, तब ऐसे कस्टमर्स के लिए चाय के अलावा भी कुछ ऑप्शंस होने चाहिए। तो वो ऑप्शंस क्या हो सकते हैं, चलिए देखते हैं। पहला ऑप्शन है कॉफी। ये ऑप्शन जरूर दे, चाहे वो इंस्टेंट कॉफी ही क्यों ना हो, क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हैं जो सिर्फ कॉफी पीते हैं या कई बार ये लोग किसी ग्रुप का पार्ट होते हैं जहां ज्यादातर लोग तो चाय पीते हैं बट कुछ सिर्फ कॉफी ही पीते हैं। तो अगर सिर्फ इंस्टेंट कॉफी का भी ऑप्शन होगा तो वो कस्टमर बिना कुछ लिए वापस नहीं जाएगा। आजकल इंस्टेंट कॉफी में भी बहुत कंपटीशन हो गया, इसलिए बहुत अच्छी क्वालिटी की कॉफी बहुत रीजनेबल प्राइस पर भी मिल रही है in comparison to popular brands. कुछ अच्छी कॉफी के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किए हैं, आप उनको चेक करके देख सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है मसाला मिल्क। इसमें करना कुछ नहीं होता, आपका जो भी चाय मसाला होगा उसी को दूध में डालकर दूध को उबाल देना है और ऊपर से थोड़ा हल्दी पाउडर डाल के कस्टमर को सर्व करना है। तो जो लोग किसी कारणवश चाय या कॉफी नहीं पीना चाहते हैं वो ऐसा कुछ प्रेफर करते हैं। और ये दोनों option tea stall, tea shop और tea cafe तीनों जगह रखे जा सकते हैं। और इनकेस अगर आप tea cafe शुरू करना चाहते हैं तो अभी तक हमने जो भी चाय के और अदर ऑप्शंस डिस्कस किए वो तो मेन्यू में होंगे ही। उसके अलावा जो एडिशनल प्रोडक्ट्स आप रख सकते हैं वो है ice tea, cold coffee and hot chocolate milk. In items के अलावा आप मिल्क शेक भी रख सकते हैं, मगर वो ऑप्शनल है। पीने के आइटम्स मेन्यू में रखने के बाद आप जानते हैं कि खाने के कौन से आइटम्स हम मेन्यू में रख सकते हैं। और ये है हमारा स्टेप सिक्स कि चाय के बिजनेस का प्रॉफिट कैसे बढ़ाएं। अगर आपने ये स्टेप सही कर लिया तो आपके chai business में बहुत कुछ सही हो जाएगा। खाने के आइटम्स मेन्यू में इसलिए होने चाहिए जिससे कस्टमर को अगर भूख लगी हो तब भी वो आपको एक ऑप्शन कंसीडर करे और आपके पास आए, ये जानकर कि चाय के साथ कुछ खाने को मिल जाएगा। तो कई बार चाय पीते पीते ही कस्टमर का मन करता है कि चलो चाय के साथ कुछ खा लेते हैं, तो अगर आप कुछ खाने के आइटम रखेंगे तो आपकी सेल बढ़ेगी। चाय के साथ जो कॉम्बिनेशन सबसे ज्यादा चलता है वो है बिस्किट का। तो अब चाहे ये chai stall हो या चाय की दुकान हो, वहां कम से कम दो वैरायटी के बिस्किट तो जरूर रखें, एक मीठा और एक नमकीन। अब ये बिस्किट पार्ले जी या मोनेको भी हो सकते हैं, या आप लोकल बेकरी से टाई अप करके एक मीठा और एक नमकीन बिस्किट भी रख सकते हैं। और अगर किसी बेकरी से टाई अप कर रहे हैं तो फिर आप कुछ और एडिशनल प्रोडक्ट्स के लिए जैसे कि खारी, पैटिस, क्रीम रोल और अन्य बेकरी प्रोडक्ट्स के लिए भी आप टाई अप कर सकते हैं। अब इसके अलावा अगर कुछ और सामान रखने की जगह है तो बन मस्का यानी कि बन मक्खन भी सर्व किया जा सकता है। और अगर आपको लगता है कि बन नहीं चलेगा तो आप bread butter, bread jam, bread butter jam भी आप सर्व कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको एक और बिजनेस टिप देता हूं कि ब्रेड और बन में बटर के साथ क्रीम यानी कि मलाई का भी ऑप्शन दे सकते हैं। ये जो मलाई या क्रीम है ये दो प्रकार से बनाई जा सकती है। पहली घर पर जहां दूध में से मलाई निकाल के उसको फेंट दिया जाता है, और दूसरी जो कमर्शियल क्रीम होती है जैसे कि अमूल क्रीम। तो आपके लिए जो भी इन दोनों में से कन्वीनियंट हो आप उसको यूज कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इस क्रीम के ऊपर थोड़ी सी पिसी चीनी भी डाल सकते हैं मीठा करने के लिए, और इसको आप ब्रेड या बन पर सर्व कर सकते हैं। ब्रेड और बन के साथ क्रीम या मलाई बहुत कम जगह मिलती है, मगर जहां पर भी मिलती है वो जगह बहुत पॉपुलर होती है क्योंकि ये कुछ अलग और हटके आइटम है। इसके साथ आप चाहें तो अपने मेन्यू में मैगी भी रख सकते हैं। मैगी की दो तीन वैरायटीज बहुत आराम से वहां बेची जा सकती हैं। और अगर आपको कुछ कुकिंग आती है या कारीगर मिल जाते हैं तो आप सैंडविच या पकौड़े भी रख सकते हैं। और अगर कुकिंग में अच्छे नहीं है और आपको कारीगर भी नहीं मिल रहे हैं तो आप कुछ फ्रोजन आइटम्स जैसे कि cheese samosa, cheese balls, French fries, wedges जैसे आइटम्स भी आप फ्राई करके कस्टमर को सर्व कर सकते हैं। मगर इन फ्रोजन आइटम्स को बेचने के लिए एक छोटा फ्रीजर रखना जरूरी होगा। और अगर कोई tea cafe शुरू करना चाहता है तो वो ये सभी प्रोडक्ट्स के अलावा बर्गर, काठी रोल जैसे आइटम्स भी बेच सकता है। अब आपको क्या लगता है कि चाय के साथ कौन सा खाने का आइटम सबसे ज्यादा चलेगा? नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। अब आते हैं स्टेप सेवन पर, जो है tea cafe या tea stall कहाँ खोलें। अगर ये स्टेप गलत हो गया तो सब कुछ खत्म, इसलिए बहुत ध्यान दें। मेन्यू फाइनलाइज करने के बाद जो नेक्स्ट डिसीजन लेना है वो ये है कि Tea business कहाँ करना चाहिए, मतलब लोकेशन क्या होगी। ये लोकेशन वही होगी जहां कस्टमर वॉक इन या चहल पहल है। अब ये मार्केट एरिया भी हो सकता है, ऑफिस कॉम्प्लेक्सेस भी हो सकते हैं या फिर कोई मॉल भी हो सकता है। यहाँ पर ध्यान रहे कि लोकेशन को लेकर के कोई कॉम्प्रोमाइज मत करें। अगर अच्छी लोकेशन मिलती है तभी बिजनेस करें, वरना मत करें। ध्यान रहे कि खराब लोकेशन पर बिजनेस शुरू करेंगे तो बिजनेस कभी उठ नहीं पाएगा, क्योंकि जो दिखता है वही बिकता है और जो नहीं दिखता है वो आप समझ गए होंगे। तो ये पॉइंट क्लियर। बढ़ते हैं स्टेप एट की तरफ, जो कस्टमर को आकर्षित करने के लिए बहुत जरूरी है और वो है tea shop name. एक बढ़िया और catchy tea business name customer को आसानी से याद रहता है और ब्रांडिंग में भी बहुत मदद करता है। अब क्योंकि ये चाय का बिजनेस है तो नाम में चाय या टी होगा तो बढ़िया है, मगर ऐसा कोई जरूरी नहीं है। तो चलिए चाय एंड टी के साथ नाम रखने के कुछ ट्रिक्स जानते हैं एग्जाम्पल के साथ। पहले ट्रिक है कि बोलचाल की भाषा में यूज होने वाले शब्दों पर नाम रखा जाए, जैसे कि चाय गरम कैफे या चाय कड़क कैफे या कड़क सिंह चाय। नेक्स्ट है किसी शब्द से पहले टी या चाय शब्द लगाना, जैसे कि महल से पहले टी लगा देंगे तो वो बन जाएगा टी महल, देसी से पहले चाय लगा देंगे तो वो हो जाएगा चाय देसी। वैसे और भी ऐसे बहुत से शब्द हैं जिनसे पहले टी या चाय लगाकर एक नाम बनाया जा सकता है। नेक्स्ट ट्रिक है कि हम शब्दों के साथ खेलेंगे, जैसे कि डिलिशियस शब्द को बना सकते हैं हम टीलिशियस या चायलिशियस। फोर्टी मतलब चालीस बन सकता है फोर टी, जिसका मतलब होता है चाय के लिए। टीजर बन सकता है टी सर, टीवी बन जाएगा टी वी या टी एन वी। तो इस तरह से बहुत आसानी से नाम ढूंढे जा सकते हैं। मगर कोई भी नाम फाइनलाइज करने से पहले ये जरूर देख ले कि कहीं वो नाम किसी के पास रजिस्टर्ड तो नहीं है। मैंने जो भी आपको नाम बताए हैं, मैंने उन पर कोई रिसर्च नहीं की है कि वो रजिस्टर्ड है या नहीं। तो नाम रखने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि लोकल अवेयरनेस क्रिएट की जाए, और ये हमारा स्टेप नाइन कि chai ka business कैसे बढ़ाएं। बिजनेस ग्रो करने के लिए लोकल अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत जरूरी होता है। लोकल अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए कौन से स्टेप्स हो सकते हैं और इनको क्यों लेना चाहिए, इस पर मैंने एक वीडियो बनाया जिसका लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। साथ ही में आपके पास एक लोकल प्रमोशन के लिए स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, तो बहुत कम बजट में या बिना इन्वेस्टमेंट के कैसे प्रमोशन किया जा सकता है उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया जिसका लिंक आपको ऊपर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मार्केटिंग और प्रमोशन स्ट्रेटेजी डिसाइड करने के बाद हम आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पर और स्टेप नंबर टेन पर, जो है कॉस्टिंग एंड प्राइसिंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि इस पर हमारे chai business का प्रॉफिट डिपेंड करता है। तो इस पर जरा अच्छे से ध्यान दीजिएगा। और अगर इस स्टेप में या पहले के स्टेप्स में कोई डाउट या कोई क्वेरी है या आप कुछ और जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो अब आते हैं अपने लास्ट स्टेप पर कि किसी भी प्रोडक्ट की प्राइसिंग तय करने से पहले दो चीजें जाननी जरूरी हैं। पहला फूड कॉस्ट, मतलब कि हम जो भी सर्व कर रहे हैं उसको बनाने में जो खर्चा आ रहा है, और ऑपरेशनल एक्सपेंसेस मतलब चलाने का खर्चा कि जैसे rent, electricity, salary, disposable packaging items and other expenses. इसके अलावा जो दूसरी चीज जानने वाली है वो है कंपटीशन द्वारा प्राइसिंग। कंपटीशन द्वारा प्राइसिंग आपके ज्यादा प्रोडक्ट्स की प्राइसिंग तय कर देगी, स्पेशली अगर आप कोई tea stall या tea shop खोलना चाहते हैं। जैसे कि अगर कंपटीशन दस रुपए में सौ एम एल चाय देता है तो आप उस कीमत से ज्यादा और उस क्वांटिटी से कम नहीं बेच पाएंगे। तो अगर आपके प्रोडक्ट प्राइसिंग कंपटीशन के बेसिस पर ही करनी पड़ रही है तो आपको ये इंश्योर करना है कि आपकी जो फूड कॉस्ट है वो सेल प्राइस का एक तिहाई से ज्यादा ना हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक कप चाय बारह रुपए में बेच रहे हैं तो उसको बनाने का खर्चा मतलब दूध, चाय पत्ती, चीनी, गैस या इलेक्ट्रिसिटी, वो सब मिला के चार रुपए से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसके बाद आपको चलाने के खर्चे या ऑपरेशनल एक्सपेंसेस भी निकालने हैं और फिर आपको कुछ प्रॉफिट भी कमाना है। तो अगर सभी खर्चे घटाकर प्रॉफिट टोटल सेल का एक तिहाई यानी कि थर्टी थ्री परसेंट होता है तो डेढ़ लाख का प्रॉफिट कमाने के लिए साढ़े चार लाख की सेल होनी चाहिए, जो हो जाता है प्रतिदिन पंद्रह हजार की सेल। तो इस तरह के बिजनेस के लिए दिन के पंद्रह हजार की सेल अचीव करना डिफिकल्ट नहीं है। अब मैं यहाँ आपको दो बिजनेस टिप्स दूंगा। पहले ये कि अगर आप कोई प्रॉपर्टी रेंट पर ले रहे हैं तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आप जितना रेंट दे रहे हैं उसका कम से कम चार गुना सेल का पोटेंशियल हो, वरना आप प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। अब मैं देता हूं आपको दूसरा बिजनेस टिप। अधिकतम प्रॉफिट कमाने का फॉर्मूला होता है कि कुछ प्रोडक्ट्स हाई सेल वाले होने चाहिए जिन पर अगर कुछ कम मार्जिन हो तब भी हाई टर्नओवर की वजह से कमाई की जा सकती है, और दूसरा कुछ हाई मार्जिन प्रोडक्ट्स होने चाहिए जैसे कि कुछ फूड आइटम्स जो कम बिकेंगे चाय के मुकाबले मगर बड़े मार्जिन की वजह से अच्छी कमाई दे जाएंगे। तो चलिए अब जान लेते हैं chai ka business शुरू करने की सेटअप कॉस्ट, और इसमें जो खर्चे आते हैं वो हैं डिपॉजिट फॉर प्लेस, काउंटर बनाने का खर्चा, table chair, stove and gas, utensils, cups, disposable and non disposable, packaging material, F S S A I का लाइसेंस और फायर डिपार्टमेंट का अप्रूवल का खर्चा और इंटीरियर करवाने का खर्चा। डिपेंडिंग ऑन कि कोई कितना बड़ा या छोटे स्केल पर बिजनेस करना चाहता है, इस बिजनेस को शुरू करने का खर्चा प्रॉपर्टी डिपॉजिट को छोड़कर पचास हजार से पांच लाख तक हो सकता है। और अगर कोई बहुत बेसिक सा tea stall शुरू करना चाहता है वो पच्चीस हजार के अंदर भी कर सकता है। इनकेस अगर आप कुछ और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज भी देख रहे हैं तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, नहीं तो ये वाला वीडियो भी आपको पसंद आएगा। Thank you for watching.